तो गाइस आपने कुछ इस टाइप की विंडो शेडो वाली फ़ोटो एडिटिंग देखी होगी जो कि अभी Instagram पे बहुत ही ज़्यादा वायरल हो रही है। तो आज की इस picsart मोबाइल के ट्यूटोरियल में मैं आपको इस Instagram viral window shadow photo editing के बारे में बताऊंगा। तो यार वीडियो को लास्ट तक देखते रहना और अगर वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर देना, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस कर लेना, फिर ऑल नोटिफिकेशन पे सेट कर लेना, जिससे कि आपको कोई भी ट्रेंडिंग एडिटिंग के ट्यूटोरियल्स को मिस ना कर पाओ। तो चलिए अब ये picsart मोबाइल ट्यूटोरियल को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको picsart एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। तो अभी हम सबसे पहले अपना picsart एप्लीकेशन को ओपन करते हैं। एंड गाइज ये ओपन हो रहा है। इसके बाद हम सिंपली प्लस के आइकॉन पे क्लिक करेंगे एंड एडिट अ फोटो पे क्लिक करेंगे। उसके बाद गाइज हम अपना सिंपली एक फ़ोटो इंपोर्ट कर लेंगे। तो अभी मैंने ये फ़ोटो इंपोर्ट किया है, ये फ़ोटो मैंने अनस्प्लैश से डाउनलोड किया है एंड फ़ोटो का क्रेडिट उसी वेबसाइट को जाता है। तो यार आप देख सकते हो इस पिक में जो कंट्रास्ट है वो बहुत ही ज़्यादा है। तो सबसे पहले हम इस फ़ोटो के कंट्रास्ट को थोड़ा कम करते हैं एंड हाइलाइट्स को भी थोड़ा कम करते हैं। तो उसके लिए हम जाएंगे टूल्स के ऑप्शन पे। तो नीचे टूल्स का ऑप्शन है सेकंड नंबर पे, आप इस पर क्लिक करके एडजस्ट पे जाएंगे हम एंड उसके बाद हम जाएंगे कंट्रास्ट पे एंड इसके जो कंट्रास्ट है उसे हम डाउन करेंगे। ओके गाइस, इसके बाद जो इसकी हाइलाइट्स है उसे भी हम कम कर देंगे कुछ इस तरह। तो अभी कुछ फ़ोटो है वो थोड़ा लुक में आ चुकी है एंड इसके बाद हम टिक के आइकॉन पे क्लिक करके इसे सेव कर लेंगे। उसके बाद हम सिंपली फिर से क्रॉप टूल पे क्लिक करेंगे एंड फिर क्रॉप टूल पे क्लिक करके यहाँ पे आपको Instagram पोर्ट्रेट का ऑप्शन पे सेलेक्ट कर लेना है एंड अपने फ़ोटो को कुछ इस तरह फिट कर लेना है ताकि वो Instagram के पोर्ट्रेट में पोस्ट हो सके, क्योंकि ये बहुत अच्छा साइज होता है फ़ोटो के लिए। तो इसको करने के बाद आपको सिंपली टिक कर लेना है। तो गाइस इसके बाद सिंपली आपको स्टिकर पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पे आपको सर्च करना है विंडो। सॉरी ये हिंदी में टाइपिंग हो गया, अभी हम इसे इंग्लिश में करते हैं विंडो। ओके गाइस ये सर्च हो रहा है। उसके बाद अभी जो हम विंडो की इमेज लेने वाले हैं वो मैं लूँगा जो अभी फिफ्थ नंबर पे है। तो ये रहा first, second, third, fourth, fifth. Okay, तो अभी हम ये फाइव नंबर वाला जेपीजी फॉर्मेट लेंगे। आप चाहो तो यहाँ पे बहुत सारे विंडो की फाइल्स हैं, I mean window photos की फ़ाइल है, तो आप उसे भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन अभी मैं ये लूँगा, तो आप भी यही लेना। एंड इसके बाद आपको अपने पिक की साइज़ को छोटा कर देना है। आप दोनों हाथ से होल्ड करके इस पिक को अपना छोटा कर लेना। एंड उसके बाद जो हमने अभी JPG I mean sticker add किया हुआ है उसको आप फुली इंक्रीज़ कर लेना जब तक कि वो पिक फुल ना हो जाए। तो अभी हम इसे इंक्रीज़ कर लेते हैं।
एंड गाइस इसके बाद आपको जाना है ब्लेंड के ऑप्शन पे, नीचे ब्लेंड का ऑप्शन दिया हुआ है। तो गाइस उसके बाद आपको क्लिक करना है स्क्रीन देन मल्टीप्लाई। इतना करने के बाद आपको फिर से जाना है ऑपेसिटी के ऑप्शन पर एंड उसके बाद जो इसकी ऑपेसिटी है उसको डाउन कर देना है। तो अभी आप देख सकते हो कितना कूल इफेक्ट आ रहा है। तो अभी हम इसे थोड़ा और इंक्रीज़ कर देते हैं कुछ इस तरह। एंड इसके बाद गाइस आपको सिंपली क्लिक करना है एडजस्ट पे एंड इसकी जो ब्राइटनेस है उसे थोड़ा कम कर देना है कुछ इस तरह। एंड क्लैरिटी को इंक्रीज़ कर देना है जिससे कि शैडो में थोड़ी और ज़्यादा क्लैरिटी आ जाए। फिर गाइस इतना करने के बाद आपको सिंपली प्लस टिक के आइकॉन पे क्लिक करके एंड फिर टिक के आइकॉन पे क्लिक करके फ़ोटो को सेव कर लेना है। एंड गाइस इतना करने के बाद आपको सिंपली जाना है इफेक्ट के ऑप्शन पे। तो यहाँ पे आपको पॉप आर्ट ओपन करना है एंड इसके बाद आपको यहाँ पे जाना है कलर वन पे। एंड कलर वन पे जाने के बाद आपको इसी कलर वन पे टैप करना है जिससे कि उसकी सेटिंग्स ओपन होंगी। एंड इसके बाद इसके बाद आपको जो उसका फेड है उसको 88 तक इंक्रीज़ कर देना है। जब आप इस फेड को इंक्रीज़ करोगे तो इसकी ऑपेसिटी कम होगी और जब डिक्रीज़ करोगे तो इसकी ऑपेसिटी ज़्यादा होगी। तो आप ध्यान रखना इस बात का। तो अभी हमें कम चाहिए तो हमने फेड को इंक्रीज़ कर लिया है। फिर आप सिंपली टिक के आइकॉन पे क्लिक कर लेना और फ़ोटो को सेव कर लेना। ओके गाइज, एंड इसके बाद आपको सिंपली ऊपर डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाता है, तो आप इस डाउनलोड के बटन पे क्लिक करके फ़ोटो को सेव कर सकते हो। तो यार ये बहुत सिंपल ट्रिक है एंड इससे आपकी भी बहुत ही ज़्यादा कूल बन जाएगी, जिसे आप भी Instagram पे पोस्ट कर सकते हो। तो यार कैसी लगी वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना, और अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब कर लेना और दबा लेना बेल आइकन को, जिससे कि हमारे सारी ट्यूटोरियल्स की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। और हाँ गाइस, Instagram का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप मुझे वहाँ पे फॉलो कर सकते हो। अगर आप चाहते हो बैकग्राउंड्स पीएनजी फ्री में डाउनलोड करने के लिए तो आप मेरे Telegram ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।